हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आइए बढ़िया होंगे। Welcome back to beauty tips by Babli. Friends, आज हम घर पर ही विटामिन सी का फेशियल करने वाले हैं, जिसमें हम अंगूर का इस्तेमाल करने वाले हैं, जो आपकी स्किन पर कमाल कर देगा। फ्रेंड्स, विटामिन सी संतरे में, नींबू में पाया जाता है। आज हम बात करने वाले हैं अंगूर की। अंगूर में भी भरपूर विटामिन सी होता है। विटामिन सी हमारी स्किन के लिए बेहद ज़रूरी है। देखिए क्या क्या करता है विटामिन सी। सन से प्रोटेक्शन करता है, स्किन को हील करता है, स्किन को ब्राइटन अप करता है, डार्क स्पॉट्स को, पिगमेंटेशन को लाइट करता है, स्किन को टाइटन करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है, कोलेजन को बूस्ट करता है, जिससे स्किन जवान बनती है, बेदाग और खूबसूरत बनती है। स्किन को गोरा बनाने में, बेदाग बनाने में और सुंदर बनाने में बहुत ज़्यादा काम करता है विटामिन सी, जिसकी हमारी स्किन को बेहद ज़रूरत होती है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है, इंफॉर्मेटिव होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं रेमेडी को बनाना। तो फ्रेंड्स, कमाल कर देने वाले आज के फेशियल को बनाने के लिए सबसे पहले लेना है अंगूर। अंगूर भैया सबके घर में मिल जाएगा आजकल, क्योंकि सीज़न चल रहा है अंगूर का। तो आप इसे भरपूर मात्रा में खाइए भी और स्किन पर लगाइए भी और चमकती त्वचा पाइए भी। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या करूँगी, मैं जो, मैंने जो ये एक कप अंगूर लिए हैं, मैंने इनको धो लिया है, साफ़ कर लिया है। अब मैं इन्हें एक मिक्सी के जार में डालकर पीसने वाली हूँ। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा एक डेढ़ चम्मच गुलाब जल भी ऐड करने वाली हूँ और मैं इनको ग्राइंड कर लूँगी, पीस लूँगी खूबसूरत तरीके से। फ्रेंड्स, अंगूर में विटामिन ए भी है, विटामिन सी भी है, विटामिन बी सिक्स भी है, मिनरल्स भी हैं, पोटेशियम भी है, कैल्शियम भी है, आयरन भी है, फास्फोरस भी है, मैग्नीशियम भी है, सेलेनियम भी है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो स्किन पर से दाग धब्बों को, झाइयों को, झुर्रियों को, सनबर्न को, पिंपल्स को, सबको ख़त्म करने वाला है। आपकी स्किन से कालेपन को ख़त्म करने वाला है, आपकी स्किन को ग्लोइंग और खूबसूरत बेदाग फेयर बनाने वाला है। तो देखिए मैंने अंगूर को पीस लिया है। अब मैं यहाँ पर इसको छान लूँगी एक छलने के द्वारा। आप चाहे तो इसे किसी कपड़े में भी छान सकते हैं, बहुत ईजिली छन जाएगा ये छलनी के द्वारा भी। बहुत ही अच्छी तरह से छान कर मैं इसे आज के फेशियल में हम इसे इस्तेमाल करने वाले हैं। ये है हमारा आज का ब्यूटीफुल इंग्रेडिएंट्स, विटामिन सी से भरपूर। बहुत ज़्यादा इसमें विटामिन सी है जो आपकी स्किन से सारे दाग धब्बों को, झाइयों को और अन्य प्रॉब्लम को ये जड़ से ख़त्म करने वाला है। इतना खूबसूरत आज का ये हमारा इंग्रेडिएंट्स है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब बनाएंगे हम स्क्रब। स्क्रब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है स्किन के लिए, डेड स्किन को उतारने के लिए, कालेपन को ख़त्म करने के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले मैं फिर यहाँ पर वही अंगूर का जो रस है हमने निकाला है, मैं यहाँ पर वो तीन चार चम्मच ले लूँगी। आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा जितना स्क्रब आपको बनाना है। मैं ये हाथों पैरों पर भी लगाने के लिए बना रही हूँ।
चार चम्मच मैंने रस लिया है अंगूर का और मैं इसमें एक डेढ़ चम्मच बेसन ऐड कर दूँगी। बेसन स्किन को निखारेगा, डेड स्किन को रिमूव करेगा, दाग धब्बों को, झाइयों को, कालेपन को ख़त्म करेगा, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, जो हमारी स्किन को भी प्रोटीन चाहिए भैया, जब हमारे शरीर को चाहिए तो स्किन को भी चाहिए। स्किन को निखारने में हेल्प करेगा, स्किन को हेल्दी बनाएगा, दाग धब्बों को भी ख़त्म करेगा और आपकी स्किन से एक्सेस ऑयल को भी ख़त्म करेगा, गंदगी को भी ख़त्म करेगा। तो देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैं मिक्स कर रही हूँ इसे। मेरा थोड़ा सा ये पेस्ट पतला हो गया है, थीन हो गया है, तो मैंने क्या करा, मैंने इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड कर दिया है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं यहाँ पर इसे सारे को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ये हमारा खूबसूरत सा स्क्रब बनकर तैयार होगा, बिल्कुल नेचुरल सा स्क्रब बनकर तैयार होगा, बिना केमिकल वाला और हंड्रेड परसेंट असरदार। तो मिक्स करके आपको इसे अपने चेहरे पर लगाना है और अभी मैं आपको हाथ पर लगा कर दिखा रही हूँ, इसका रिजल्ट आप अभी मेरे हाथ पर देखिएगा। अपने चेहरे को साफ करके फ्रेंड्स इसे अप्लाई करिएगा और इसे अपने चेहरे पर रगड़िएगा। जिस तरह से मैं देखिए हाथ पर लगा कर दिखा रही हूँ, कम से कम आपको दो मिनट तक खूब अच्छी तरह से स्क्रब करना है अपने चेहरे पर। ये आपकी डेड स्किन रिमूव करेगा, डेड सेल्स रिमूव करेगा, मतलब आपका कालापन जो काली परत होती है उसे उतारेगा, साथ ही आपकी डस्ट गंदगी साफ करेगा स्किन से, चेहरे से, और दाग धब्बों को, झाइयों को, सनबर्न को, अन्य प्रॉब्लम को भी ख़त्म करने में हेल्प करेगा। तो आपको देखिए दो तीन मिनट से चेहरे पर रगड़ने के बाद में क्या करना है, आपको अपना चेहरा धो लेना है नॉर्मल पानी से। और यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने भी हैंड वॉश कर लिया है और देखिए एक बार में ही मेरे हाथ की स्किन कितनी क्लीन हो गई है, कितनी साफ़ हो गई है। तो अब हम बनाने वाले हैं यहाँ पर फेस पैक। तो फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेना है आपको और उसमें आपको डालनी है मुल्तानी मिट्टी। जी हाँ, वही मुल्तानी मिट्टी जो बहुत पुरानी सी स्किन के लिए यूज होती आ रही है और बहुत बेहतरीन काम करती है स्किन पर। स्किन को खूबसूरत बनाने में और निखारने में मुल्तानी मिट्टी का कोई जवाब नहीं। दाग धब्बों को भी ख़त्म करती है, पिगमेंटेशन को ख़त्म करती है, पिंपल को ख़त्म करती है, स्किन से एक्सेस ऑयल को ख़त्म करती है, स्किन को साफ भी करती है, स्किन को वाइट एंड ब्राइट बनाती है। और यहाँ पर आप लेना थोड़ा सा हल्दी, थोड़ी सी शहद। मैंने ये मिक्स करके रखी हुई है क्योंकि मैं इसे स्किन पर यूज करती रहती हूँ और मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई है, आप उसे भी देख सकते जा देख सकते हैं जाकर, हल्दी और शहद की।
बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है स्किन के लिए। दाग धब्बों को ख़त्म करने में, झाइयों ख़त्म करने में इसका कोई जवाब नहीं है हल्दी का शहद का। तो फिर देखना फ्रेंड्स, यहाँ पर लेना है आपको फिर वही अंगूर का जूस जो हमने निकाला था। एक चम्मच हल्दी शहद का पेस्ट था, दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी थी और दो ही चम्मच यहाँ पर मैंने ये अंगूर का रस इसमें ऐड करा है। और खूब अच्छी तरह से यहाँ पर फिर मैं मिक्स कर लूँगी इन सारी चीज़ों को। मुल्तानी मिट्टी बेहतरीन काम करने वाली है फेस पैक के रूप में। स्किन से डार्क स्पॉट्स को, झाइयों को, पिंपल के निशान को, कालेपन को, इन सबको ख़त्म करने वाली है। स्किन को निखारने वाली है। जो ये पैक है हमारा मुल्तानी के रूप में, ये सारी चीज़ें आपकी स्किन पर खूब खूबसूरती तरीके से असर करने वाली है, खूबसूरत तरीके से आपकी स्किन को निखारने वाली है। बहुत बेहतरीन रेमेडी है आज की, बहुत बेहतरीन फेशियल है फ्रेंड्स आज का ये। तो आपको इस पैक को मिक्स करके अपने चेहरे पर अप्लाई करना है। पहले देखिए हमने क्या है स्क्रब, अब हम लगाएंगे पैक। और आपको ये पैक कैसे लगाना है अभी मैं आपका हाथ पर लगा के दिखा रही हूँ आपको, आप देख सकते हैं। किसी ब्रश ब्रश की सहायता से लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छी तरह से लग पाएगा। फ्रेंड्स माफ़ करिएगा, मेरे मुंह में दो तीन छाले आ रहे हैं, इसलिए ठीक तरह से मुझसे बोला नहीं जा रहा। अगर कोई गलती हो तो माफ़ कर दीजिएगा, बाकी आप समझ सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। तो खूब अच्छी तरह से इस पैक को अपने चेहरे पर अप्लाई करके आपको कम से कम पंद्रह या बीस मिनट के लिए अपने चेहरे को छोड़ देना है। और पंद्रह बीस मिनट के बाद आपको अपना चेहरा नॉर्मल पानी से धो लेना है। और मुझे भी देखें यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं हाथ पर रखे हुए इस पैक को, और मैं यहाँ पर आपको रिजल्ट दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं कितनी सुंदर मेरे हाथ की स्किन हो गई है, सारा कालापन उतर गया है, स्किन साफ़ हो गई है और स्किन फेयर भी हो गई है मेरे हाथ की। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आपका चेहरा हो जाएगा जब आप इस रेमेडी को लगातार यूज करते रहेंगे। बहुत सुंदर निखरी हुई बिल्कुल क्लियर बेदाग आपका चेहरा हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मैं पूरी तरह से हैंड वॉश कर लिया है। बहुत बेहतरीन फेशियल है फ्रेंड्स, पार्लर में जाने की ज़रूरत नहीं है, सारा ट्रीटमेंट आपका ये फेशियल ही कर देगा घर पर। तो बहुत अच्छा फेशियल है। तो आपको क्या करना है, इसके बाद आपको थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेना है। ये भी आपके दाग धब्बों को, झाइयों को ख़त्म करेगा, स्किन को नरिशमेंट देगा, स्किन को मॉइस्चराइज करेगा, स्किन को हाइड्रेट रखेगा। ये लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस रेमेडी के बाद में, स्क्रब के और फेस पैक के बाद में एलोवेरा जेल लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्किन हाइड्रेट रहेगी, ग्लोइंग बनेगी, मॉइस्चराइज़र बनी रहेगा स्किन में और स्किन बहुत ही सुंदर नज़र आएगी। आप देख सकते हैं मेरे हाथ की स्किन कितनी प्यारी हो गई है, कितनी सॉफ्ट हो गई है, बहुत निखरी हुई हो गई है। तो फ्रेंड्स आप इस फेशियल को हफ्ते में चार दिन भी कर सकते हैं, और जैसे आपको समय मिले, जितना आप कंफर्टेबल हो सके, चार दिन तो बिल्कुल कंपलसरी है, हफ्ते में इसे ज़रूर करिएगा। आपके डार्क स्पॉट्स, झाइयाँ, जो भी अन्य प्रकार के निशान हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। यहाँ पर रिजल्ट आपके सामने है। एक मेरी ब्लैक स्किन है, डल स्किन है, एक मेरी ग्लोइंग और चमकदार स्किन है। रिजल्ट हंड्रेड परसेंट बेनिफिट देने वाला है। इस्तेमाल ज़रूर करिएगा सारी रेमेडी को ठीक इसी तरह से जैसे मैंने वीडियो में बताई है। और इसके बाद कोई साबुन या फेस वॉश नहीं लगाना है। ये ऑल स्किन टाइप है, हर प्रकार के लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर आऊँगी आपके लिए बिल्कुल नेचुरल रेमेडी लेकर। Thank you for watching.